हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है एग्जाम फीवर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में सहायक अध्यापक जो भर्ती आई है जूनियर हाई स्कूल के लिए, उसका syllabus मैं आपके लिए लेके आया हूँ। ये है पहला पेपर। प्रथम प्रश्न पत्र में आपका बताया था कि सामान्य ज्ञान, लेकिन सामान्य ज्ञान के साथ साथ आएगी समसामयिक घटना यानी कि करंट अफेयर्स और रीजनिंग, तार्किक ज्ञान। तो इसका syllabus देख लीजिए। आपके जो क्वेश्चन आएंगे वो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की जो करंट अफेयर्स हैं या करंट घटनाएं हैं उनमें से आएंगे। तो आप लगभग छः महीने का करंट तैयार कीजिए, पेपर डेली पढ़िए और जो मैगजीन्स आती हैं उन्हें आप खरीद लीजिए और पढ़ना शुरू करिए। भारत का इतिहास एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, तो भारत के इतिहास में काफ़ी सारा विस्तार की चीज़ें आ जाती हैं। और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन क्वेश्चन आएंगे ऑब्जेक्टिव, तो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस साथ साथ में करते जाइए। उसके अलावा है भारत का भूगोल। भारत के भूगोल में बहुत सारी बातें आती हैं पूरे भारत की, तो वो भी आपको कवर करनी है। भारतीय राजनीति एवं शासन, जिसमें कि संविधान, राजनीतिक व्यवस्था, पंचायती राज, लोकनीति, आधिकारिक प्रकरण, ये सब आपको पढ़ना है। इकोनॉमिक्स में आर्थिक और सामाजिक विकास, सतत विकास, गरीबी, अंतर्विष्ट जनसांख्यिकी, सामाजिक क्षेत्र के इनिशिएटिव। उसके बाद पर्यावरण अध्ययन है, पर्यावरण और पारिस्थितिकी संबंधी सामान्य विषय, जैव विविधता और जलवायु परिवर्तन और सामान्य विज्ञान और analogies, assertion and reason, binary logic, यानी कि जो रीजनिंग की बहुत सारी जैसे क्लॉक्स, कैलेंडर्स, ये सब कोडेड, ये सब चीज़ें भी आपको तैयार करनी है। ये तो हो जाती है पेपर वन, जो कि पचास प्रश्न आएंगे आपके। पेपर टू में आप अगर भाषा लेते हैं तो भाषा जैसे खंड खा में बताया है, ये प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक दोनों के लिए है। तो अगर आपने भाषा hindi ली है तो hindi में hindi साहित्य और भाषा का इतिहास आपको तैयार करना है, व्याकरण पूरी तैयार करनी है, पद्यांश और गद्यांश आपके आएंगे वो भी तैयार करने हैं, और hindi के जो लेखक और कवि हैं उनके परिचय और उनकी रचनाएं, ये सभी चीज़ें आपको तैयार करनी है। उसी तरीके से अगर english की बात करें तो english में भी आपको english का जो साहित्य और english भाषा है उसका इतिहास तैयार करना है, ग्रामर पूरी तैयार करनी है, अनसीन पैसेज और जो कवि पोइट हैं उनके जो यानी कि जो राइटर्स हैं उनकी रचनाएं और उनका काम। और अगर संस्कृत की बात करें तो सेम पैटर्न संस्कृत में है कि संस्कृत भाषा एवं साहित्य के इतिहास की जानकारी, व्याकरण, अपठित गद्यांश पद्यांश और संस्कृत के जो प्रमुख लेखक और कवि हैं उनका परिचय और उनकी रचनाएं। ये हो गया भाषा का syllabus. तो ये सभी जो बातें हैं ऊपर आपने देखी हैं, hindi और संस्कृत तो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। hindi भाषा का जो साहित्य है उसका इतिहास है, उनकी रचनाएं हैं, जितने भी काल हैं वो सभी वीडियोज मैंने बनाए हैं। आप hindi की प्लेलिस्ट में जा कर के ये सब कुछ hindi व्याकरण पूरा का पूरा पढ़ सकते हैं। और अभी अगर सामाजिक अध्ययन आपने चूज किया है तो सामाजिक अध्ययन में देखिए इतिहास से आ गया, उसके स्रोत, पाषाणकालीन संस्कृति, ताम्र पाषाणकालीन, वैदिक संस्कृति, ये सभी पूरा इतिहास आ जाएगा बीसी वाला, बिफोर क्राइस्ट। फिर आ जाता है आगे ईस्वी पूर्व में छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व का भारत, भारत के प्रारंभिक राज्य, भारत में मौर्य साम्राज्य की स्थापना, मौर्योत्तरकालीन भारत। तो ये सभी जो टॉपिक हैं आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। ये सेम UPTET और CTET से काफ़ी रिलेटेड हैं।
छठी शताब्दी का धार्मिक और सामाजिक विकास, या यूँ कहिए आप एनसीईआरटी के जो मैंने वीडियो बनाए हैं वहाँ से आपको पूरा कवर हो जाएगा। इस्लाम का भारत में आगमन, दिल्ली सल्तनत की स्थापना, विस्तार, विघटन, फिर मुगलों के बारे में, उसके बाद अंग्रेज या फिर जो यूरोपीय आए थे पुर्तगाली या ये सभी, भारत में अंग्रेज़ों का राज्य, कंपनी का, भारत में नवजागरण, फिर राष्ट्रवाद शुरू होता है, उसके बाद भारत में आंदोलन शुरू होता है और स्वतंत्र भारत की जो चुनौतियाँ हैं वो सभी भी आपको पढ़नी है। ये सभी अभी तक इतिहास चल रहा है। हम और हमारा समाज, ग्रामीण और नगरीय समाज, जिला प्रशासन, हमारा संविधान, ये शुरू हो जाता है आपका नागरिक शास्त्र यानी कि राजनीति, भारत में लोकतंत्र, देश की सुरक्षा, नागरिक सुरक्षा, दिव्यांगता। फिर शुरू होता है भूगोल यानी कि सौरमंडल में पृथ्वी, मानचित्रण, पृथ्वी के चार परिमंडल। तो ये सभी आपको जो वीडियो हैं, अगर आप एनसीईआरटी की बुक पढ़ेंगे मेरे चैनल पर तो वो सब कुछ मैंने विस्तार से दिया हुआ है। जैसे कि विश्व में भारत, भारत के बारे में जो भी बातें हैं, उत्तर प्रदेश के बारे में जो भी बातें हैं, वायुमंडल, जलमंडल, संसार के प्रमुख प्राकृतिक प्रदेश और जनजीवन, और भी कुछ बातें हैं जैसे कि खनिज संसाधन, उद्योग धंधे, ये वीडियो भी है। भारतीय अर्थव्यवस्था, उसकी चुनौतियाँ, पर्यावरण, प्राकृतिक संसाधन, उसकी उपयोगिता, प्राकृतिक संतुलन, जनसंख्या वृद्धि और अपशिष्ट प्रबंधन, आपदाएं यानी कि पुरस्कार पर्यावरण के क्षेत्र में, पर्यावरण दिवस। तो ये सब बातें आपको तैयार करनी है। अगर आप लेते हैं गणित एवं मैथ, सॉरी गणित एवं साइंस, तो गणित का आप पहले syllabus देखिए, सेम syllabus है, प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, कहने का मतलब है संख्याओं के बारे में, फिर पूर्णांक, लघुत्तम समावर्त एचसीएम और एलसीएफ, एलसीएम एचसीएफ, वर्गमूल, घनमूल, बीजगणित, बीजी व्यंजक, युगपत समीकरण, समांतर रेखाएं, फिर मेंसुरेशन शुरू हो जाती है, वृत्त, चक्रीय चतुर्भुज, अनुपात, समानुपात, परसेंटेज, लाभ हानि, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, ये सभी जो हैं बातें, ये सभी आपको टॉपिक भी मिल जाएंगे मेरे मैथ की प्लेलिस्ट में। और भी आप देखिए मेंसुरेशन पूरी की पूरी है, ट्रिग्नोमेट्री है, घातांक है। अगर बात करें विज्ञान की, तो विज्ञान में देखिए दैनिक जीवन में विज्ञान, रेशे एवं वस्त्र, सजीव निर्जीव पदार्थ, जंतु की संरचना, सूक्ष्मजीव, यानी कि थोड़ी सी फिजिक्स है, फिर बायोलॉजी काफ़ी सादी है और थोड़ी सी केमिस्ट्री भी है। तो बायोलॉजी को आपको स्पेशली तैयार ज़्यादा करना है साइंस और मैथ वालों के लिए। और ये देखिए अम्ल, क्षार, लवण, ऊष्मा एवं ताप, मानव निर्मित वस्तुएं, खनिज एवं धातु कार्बन, ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत। तो आप स्रोत सॉरी, तो आप जितने भी ये टॉपिक हैं, जितने भी ये टॉपिक हैं, इन्हें आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके हिसाब से तैयारी कीजिए। उसके बाद आप देखेंगे आपका पूरा का पूरा syllabus तैयार हो जाएगा। इसमें से कम से कम 50 टू 60% ऑलरेडी मेरे पर वीडियो मिल जाएंगे आपको। आप चैनल में जा कर के प्लेलिस्ट में जाइए, फिर देखिए भूगोल की प्लेलिस्ट है, NCERT class six, class seven, class twelve का इतिहास, भूगोल सब कुछ है। आप उन्हें डेली पढ़ेंगे, अपनी किताबें पढ़ेंगे तो आपका पूरा का पूरा तैयारी हो जाएगी। hindi की प्लेलिस्ट है, english की प्लेलिस्ट है, अनसीन पैसेज है, उसमें संस्कृत के बहुत सारे वीडियोज हैं, तो ये सभी आपकी तैयारी हो जाएगी। गणित भी है, आप बस कोशिश कीजिए, ट्राई कीजिए और आप मेरी वीडियोज़ को देखते रहिए। और इसके बारे में आगे जब विस्तार से नोटिफिकेशन आएगा तब मैं आपको पूरी जानकारी भी दूंगा इसमें कि आपके और भी कोई अगर डाउट हैं तो वो भी क्लियर हो जाएंगे। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे जो सामान्य ज्ञान और समसामयिक घटनाएं वाली बात जो मैंने बताई थी, तो करंट अफेयर्स के लिए आपको सबसे अच्छा तरीका है कि डेली आप न्यूज़पेपर पढ़ें। सबसे पहली बात तो डेली न्यूज़पेपर में आपको पढ़ना क्या है, डेली न्यूज़पेपर में आपको पूरा का पूरा न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो शायद कवर ना हो पाए। न्यूज़पेपर में स्पेशली जो टॉपिक है उनको आप टिक मार लीजिए। जैसे कि अगर नॉर्मल जो घटनाएं आती हैं उन्हें आप छोड़ते जाइए, जैसे कौन क्या हुआ, क्या हो गया, यहाँ चोरी हो गई, यहाँ पर डकैती हो गई, वो सब छोड़िए। आप स्पेशली आपको न्यूज़पेपर में देखना है जैसे कि मैच की, क्रिकेट की या फिर कोई और स्पोर्ट्स की इवेंट्स चल रहे हैं, उन्हें आप ध्यान रखिए, सुनिए, पढ़िए। अगर मंत्रिमंडल वगैरह चेंज हो रहा है, कोई नई योजना आ रही है गवर्नमेंट की तरफ से, इन सब बातों को आप नोट करते जाइए और पढ़ते जाइए। तो आपका आगे का करंट अफेयर्स है एग्जाम के दो महीने का, वो तो अभी से तैयार हो जाएगा। और रही बात पीछे के करंट अफेयर्स की, तो उसके लिए आप कोई मैगजीन ले लीजिए और उस मैगजीन में आपको पूरा का पूरा, या तो मंथली मैगजीन लीजिए या फिर छः महीने की मैगजीन आएगी, तो उस तरीके से आप इसको ट्राई कर सकते हैं। मैगजीन में आपको मैं बताना चाहता हूँ जैसे कि घटना चक्र की आती है या फिर प्रतियोगिता दर्पण आती है, तो ये जो मैगजीन है इनमें काफ़ी विस्तार से दिया होता है। जब आप गणित या फिर दूसरे जो सब्जेक्ट आपने जो सब्जेक्ट लिया है, जब आप वो ना पढ़ रहे हों तो आप करंट अफेयर्स को उठा करके पढ़ना शुरू कर दीजिए। और सामान्य ज्ञान है, सामान्य ज्ञान के लिए आप कोई भी बुक ले सकते हैं, वहाँ से तैयारी हो जाएगी। रीजनिंग की भी एक छोटी सी बुक ले लेंगे तो आपकी तैयारी हो जाएगी। इस तरीके से आप पूरी तैयारी कर लेंगे। और भी कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करके पूछिए, मैं आपको तुरंत रिप्लाई करूँगा। धन्यवाद दोस्तों।